हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में जो है क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ? आंसर है अठारह में। अंग्रेजी संसद में जो भारत सरकार का अधिनियम पारित हुआ वह अठारह में पारित हुआ। अठारह के बाद अब जो है भारत का सरकार जो है ईस्ट इंडिया कंपनी चलाती थी। अब ये सब अठारह के बाद यह ब्रिटेन की रानी के पास इसका जो है अधिकार चला गया था। अब महारानी के हाथों में भारत सरकार अधिनियम जो है वो पारित हुआ और उनके द्वारा जो है शासन चलाने जाने लगा। कब, किसके बाद? अठारह के बाद। दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? आंसर है, पहली बार राष्ट्रीय गीत यहाँ पर गाया गया था। चलिए इसके बारे में थोड़ी और जानकारी देख लेते हैं। अठारह सौ छियानवे में पहली बार कांग्रेस के अधिवेशन में भारत का राष्ट्रीय गीत जो है वंदे मातरम गाया गया था। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ का अंश है। यह उन्नीस सौ सैंतीस तक भारत का राष्ट्रीय गान रहा था। अब देखिए, जो अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन था, इस अधिवेशन में पहली बार जो है राष्ट्रीय गीत को गाया गया था। राष्ट्रीय गीत जो है वो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था और यह किसका भाग है? आनंद मठ का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? आंसर है सर चार्ल्स मेटकाफ को। सर चार्ल्स मेटकाफ को भारतीय गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता जो, जो है वो कहा जाता है। देखिए, सर चार्ल्स मेटकाफ जो है 20 मार्च 1835 से 4 मार्च 1936 के बीच भारत के गवर्नर जनरल थे। उन्होंने प्रेस को पूर्ण स्वतंत्रता दी थी, इसलिए उन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। गवर्नर का नाम है चार्ल्स मेटकाफ। इन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है क्योंकि इनके द्वारा प्रेस को पूर्ण स्वतंत्रता जो है दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री व्यापार के संदर्भ में कारताज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया जाता था? आंसर है पुर्तगालियों के द्वारा। जो समुद्री व्यापार करते थे पुर्तगाली, उनके द्वारा कारताज व्यवस्था जो है इसका उपयोग किया जाता था।
कारताज व्यवस्था का संबंध पुर्तगालियों द्वारा समुद्री व्यापार के लिए जारी किए गए व्यापार लाइसेंस से है। व्यापार लाइसेंस को इनके द्वारा कारताज व्यवस्था कहा जाता था। बीसवीं शताब्दी में अंग्रेजों ने भी नेवी शर्ट नामक व्यवस्था शुरू की गई थी। तो यहाँ से दो बात पता चलती है कि जो कारताज व्यवस्था है यह पुर्तगालियों के द्वारा शुरू किया गया था समुद्री व्यापार के लिए, और दूसरा जो है नेवी शर्ट ये अंग्रेजों के द्वारा जो है वो शुरू किया गया था। पुर्तगाली जो है वो भारत में चौदह सौ अंठानवे में भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला दिया है, वे इंडियन नेशनल एसोसिएशन के सह संस्थापक थे। वे कलकत्ता के रिपन कॉलेज के संस्थापक थे। उन्हें राष्ट्रीय चेतना के कॉन्सेप्ट के लिए जाना जाता है। उन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। आंसर है, उन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। उपरोक्त दिए गए कथनों में से चौथा कथन जो है वह गलत है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की थी। साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना आनंद मोहन बोस और शिवनाथ शास्त्री, शिवचंद्र सेन, उमेश चंद्र दत्ता ने की थी। इसकी स्थापना जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने नहीं की थी। तो अब देखते हैं, सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो थे इंडियन नेशनल एसोसिएशन के जो है संस्थापक थे और वे कलकत्ता के रिपन कॉलेज के संस्थापक थे और उन्हें राष्ट्रीय चेतना के कॉन्सेप्ट के लिए भी जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी? आंसर है जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण जो है स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। इसमें बहुत से लोगों की हत्या कर दी गई थी, जिसके कारण जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। रविंद्रनाथ टैगोर को 1915 में ब्रिटिश सरकार ने नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया था। 13 अप्रैल 1919 जलियांवाला बाग हत्याकांड से आहत होकर उन्होंने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी। इस संदर्भ में उन्होंने लॉर्ड चेम्सफोर्ड को पत्र लिखा था, क्योंकि जब देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तब उस समय भारत में जो गवर्नर थे वह कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। और यहाँ पर जो है जनरल ओडायर के द्वारा यहाँ पर गोली चला दी गई थी जलियांवाला बाग में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? कौन से कांग्रेस अधिवेशन में मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल जो है वो बनाया गया था? आंसर लखनऊ अधिवेशन 1916। 1916 के लखनऊ अधिवेशन में मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल की व्यवस्था की गई थी। इस अधिवेशन में कांग्रेस के दो धड़ों, गर्म दल और नर्म दल को वार्ता के लिए एक मंच लाया गया था। अंबिका प्रसाद मजूमदार जो थे इस अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता कर रहे थे। नेक्स्ट है, भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? आंसर है कोची। पुर्तगाली जब चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा जब भारत आए थे तो उन्होंने सबसे पहले कहाँ पर अप, अपनी पहली बस्ती लगाई थी? कोची में। कोची कहाँ है? केरल में। और केरल में उस समय राजा थे जमोरिन, उन्होंने इनका स्वागत किया था। केरल के एर्नाकुलम जिले में स्थित कोची फोर्ट भारत में पहली यूरोपीय बस्ती थी। यह जल से घिरा हुआ स्थान है। यह कोची के दक्षिण पश्चिम में जो है स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया था? आंसर है गोलकुंडा। 1632 में अंग्रेजों को गोलकुंडा का साथ मुक्त व्यापार करने का सुनहरा फरमान प्राप्त हुआ। इसके लिए शुल्क जो है 500 पगोड़ा प्रति वर्ष जो है अंग्रेजों द्वारा दिया जाना था। नेक्स्ट है, सालबाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? आंसर है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बाद 17 मई सत्रह सौ बयासी को सालबाई की संधि के हस्त, पर हस्ताक्षर किए गए थे। इस संधि पर मराठा साम्राज्य के प्रतिनिधियों और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिनिधियों द्वारा जो है हस्ताक्षर किया गया था। इस संधि के द्वारा अंग्रेजों ने सलसेत और ब्रोच पर अपना नियंत्रण कायम रखा। जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुई थी वह हुई थी 1775 से अठारह सत्रह सौ बयासी तक, और सत्रह सौ बयासी में सालबाई की संधि के साथ जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध था वह समाप्त हुआ था। तो यह थे फ्रेंड्स हमारे आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.